यूँ तो बड़े परदे की बहुत सी अभिनेत्रियां अपने पतियों पर आँख बंद करके भरोसा करती हैं जिसके चलते वो अपने पतियों को किसी के भी साथ देख सकती हैं क्योंकि वो ये अच्छे से जानती हैं कि उनके पती बहुत सीधे साधे हैं जो लड़कियों की जल्द अट्रक्ट नहीं होते और सिर्फ इन ही से प्यार करते हैं लेकिन दोस्तों कि आपको मालूम है कि बॉलिवुड में ऐसा भी अभिनेत्रियां है जो अपने पतियों को किसी और की बाहों में देखकर भड़ा कुटती है और सारा गुस्सा अपने पतियों पर निकालती ह जिन्हें देखकर ऐसा लगता है कि उरहें अपने पतियों पर एक परसेंट भी वरोसा नहीं है पर वो क्यूं किसलिए और आखिरकार कौन कौन सी है वो अभिनेत्रियां आईए मिलते हैं उनसे बॉलिवुड की सबसे काम्याब आक्ट्रस बनी ट्विंकल खन्ना पहली वो आक्ट्रस हैं जो अपने हैंडसम पती अक्षे कुमार को किसी और की बाहों में देखकर भड़क उठती है क्योंकि इनके लिए अक्षे ही सब कुछ है जिनके मूँ से ये किसी और गयर औरत का न से दूसरी शादी हुई है जिनसे ये इतना प्यार करती है कि अगर सैफ किसी लड़की से बात कर लेते हैं तो ये तुरंत भड़क जाती है क्योंकि करीना के लिए अपना प्यार सब कुछ है जिसे खोने से डरती है ये तभी तो ये अपने पती को जादा बाहर आने जाने के पतिवी की कौशल इनके दिलों से इतने करीब हैं कि उन्हें किसी के साथ भी बड़दाश्त नहीं कर सकते और तुरंध ही भड़क जाते हैं जिसके चलते ये उन्हें अपनी पल्लू से बांद कर रखती हैं नमबर चार पर हैं आलिया भट, 14 अपरेल को धूम धाम से ब्यूटिफुल आक्ट्रस आलिया भट ने अपने लॉंग टाइम लवर रनबीर कपूर से साथ फेरे लिए है जिसमें इनकी जान बसती थी, इसलिए रनबीर अगर किसी लड़की से हाई हेलो भी कर लेते हैं तो य आती हैं क्योंकि आलिया एक जलिस पतनी है जिन्हें अपने पती को किसी और के साथ देखना कतई मंजूर नहीं है नमबर पांच पर हैं दिपिका पादुकोंड यूं तो बॉलिवूड की सबसे बोल्ड आक्ट्रस दिपिका पादुकोंड अपने पती रनवीर सिंग पर आ काजोल देवगन वहीं अपने खुशनुमा अंदाज से मशूर आक्ट्रस काजोल के पती अजय देवगन वैसे तो एक भरोसे मन पती हैं जो कभी इन्हें हट नहीं करते हैं जिसके चलते काजोल उनसे इतना प्यार करती हैं कि ये कभी उनसे अलग नहीं होना चाहती बस इस इसी वज़े से ये अजय को किसी और की बाहों में देखकर भड़क जाती हैं वेल दोस्तों इतने से में आपको किस पती पत्नी की जोड़ी अच्छी लगती है आप हमें अपनी उस जोड़ी का नाम कमेंट करके जरूर बताएं साथ ये ऐसी दमदार कबरे पाने के लिए आ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें